कभी कभी लगता है कि आप उन्हीं।
So hey guys, आज की ब्रांड न्यू वीडियो में आप सभी का दिल से दिल से दिल से स्वागत है। तो गाइस आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं ओप्पो की तरफ से आने वाले एकदम ब्रांड न्यू स्मार्टफोन की गेमिंग रिव्यू के बारे में। जी हाँ गाइस, ओप्पो की तरफ से आ रहा है Oppo A74 5G smartphone और बेसिकली ये जो स्मार्टफोन है वो आपको सोलह से अठारह हज़ार रुपये के प्राइस रेंज में देखने को मिल जाएगा। तो इसी कारण से ये जानना बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग बन जाता है कि भाई क्या इस फोन को हमें गेमिंग के लिए कंसिडर करना भी चाहिए या नहीं, और अगर करना चाहिए तो यहाँ पे हमें किस तरीके की गेमिंग परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगी। तो डोंट वरी गाइस, आज की वीडियो में हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं। तो इसी कारण से ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के हमारी आज के अमेजिंग वीडियो को शुरू करते हैं। सो गाइस, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं Oppo A74 5G का कुछ स्पेसिफिकेशन के बारे में। तो अभी आप देख सकते हैं इसके स्पेसिफिकेशन को। मैं इसे एकदम डिटेल में एक्सप्लेन करके आपका टाइम वेस्ट बिल्कुल भी नहीं करूंगा। यहाँ पे आपको देखने को मिलता है स्नैपड्रैगन का एकदम ब्रांड न्यू चिपसेट, जो कि स्नैपड्रैगन 480 चिपसेट, जो कि एक 8 नैनोमीटर फैब्रिकेशन वाला चिपसेट है और नो डाउट जो चिपसेट है वो एक 5G chipset है। आपको इस फोन के साथ में 5G की कनेक्टिविटी देखने को मिल जाएगी। एंड बात कर लेते हैं इस फोन के अदर फीचर के बारे में, जैसे कि इसके सेंसर्स। तो यहाँ पे आपको सारे के सारे सेंसर्स देखने को मिल जाएंगे, including physical gyroscope. And guys मैं बता दूं कि यहाँ पे आपको जायरोस्कोप बहुत ही अच्छा देखने को मिल जाएगा। अगर आप जायरो प्लेयर हो तो आपको इसमें कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। एंड इसके डिस्प्ले के फीचर की बात करते हैं तो यहाँ पे आपको 90 हर्ट्ज के रिफ्रेशिंग रेट वाला एक IPS full HD plus display देखने को मिल जाएगा। जी हाँ गाइस, यहाँ पे आपको एमोलेड डिस्प्ले देखने को नहीं मिलता है, एफ एच डी प्लस ही डिस्प्ले देखने को मिलता है। ड्यूअल स्टोरियो स्पीकर यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे एंड ऊपर से यहाँ पे आपको वाइल्ड वन एल वन का भी सपोर्ट देखने को मिल जाएगा।
एंड यहाँ पे आपको 180 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट भी देखने को मिलता है।
तो देखा जाए तो ओवरऑल फीचर्स एंड स्पेसिफिकेशन के मामले में ये फोन काफी ज्यादा अच्छा निकल के आता है, लेकिन ये एग्जैक्टली आपको गेमिंग में किस तरीके की परफॉर्मेंस प्रोवाइड करके देता है ये जानना इंटरेस्टिंग बन जाता है। एंड गाइस आपके मन में भी एक डाउट होगा कि यार स्नैपड्रैगन 480 चिपसेट कितना ज़्यादा पावरफुल चिपसेट है और ये आपको किस तरीके की परफॉर्मेंस प्रोवाइड करके देता है। तो गाइस मैं बता दूं कि यार स्नैपड्रैगन 480 जो चिपसेट है उसमें जीपीयू जो यूज़ किया गया है वो किया गया है स्नैपड्रैगन 750G का। एड्रीनो 619 यहाँ पे आपको जीपीयू देखने को मिल जाएगा। हालांकि दोनों का यूज़ करने का तरीका थोड़ा अलग है, आपको डेफिनेटली स्नैपड्रैगन 750 में थोड़ा ज़्यादा एडवांटेज देखने को मिलेगा, लेकिन जो स्नैपड्रैगन 480 चिपसेट है ये आपको बहुत ही ज़्यादा पावरफुल चिपसेट देखने को मिल जाएगा। लिटरली जो स्नैपड्रैगन 480 चिपसेट है वो बिल्कुल टक्कर देता है स्नैपड्रैगन के 600 सीरीज को। स्नैपड्रैगन के 662 से भी आपको ये बेहतर परफॉर्मेंस प्रोवाइड करके देता है। तो इसी कारण से जानना बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग बन जाता है कि भाई PUBG में आपको किस तरीके की परफॉर्मेंस प्रोवाइड करके देता है। तो लिटरली गाइस इसी कारण से हम इस पे टेस्ट करने वाले हैं PUBG मोबाइल को। एंड PUBG मोबाइल में आपको जो बाय डिफॉल्ट ग्राफिक्स देखने को मिल जाएगी वो देखने को मिल जाएगी स्मूथ में।
हाई। जी हाँ गाइस, यहाँ पे आपको बाय डिफॉल्ट देखने को मिल जाएगा स्मूथ में हाई एंड बैलेंस में भी यहाँ पे आपको मीडियम ग्राफिक्स का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा, यानी कि आप इसमें स्मूथ में थर्टी एफपीएस में गेम प्ले कर पाएंगे और बैलेंस में आप ट्वेंटी फाइव एफपीएस में गेम प्ले कर पाएंगे। लेकिन गाइस मैं बता दूं कि यहाँ पे आपको ग्राफिक्स भले ही मिनिमम देखने को मिलती है, लेकिन यहाँ पे आपको परफॉर्मेंस बहुत ही तगड़ी देखने को मिल जाएगी। थर्टी एफपीएस में यहाँ पे आपको कोई भी लैग देखने को नहीं मिलेगा, कोई भी फ्रेम ड्रॉप देखने को नहीं मिलेगा। ये जो प्रोसेसर है उसका अंततः स्कोर बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिव निकल के आता है और लिटरली किसी को एक्सपेक्टेशन थी नहीं इस प्रोसेसर के साथ में कि ये इतना ज़्यादा पावरफुल निकल जाएगा। जी हाँ गाइस, इस फोन के साथ में आपको परफॉर्मेंस में कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ देखने को नहीं मिलेगा। अगर आप इस फोन को कंसिडर करते हैं तो यहाँ पे आपको थर्टी एफपीएस में बहुत ही ज़्यादा मक्खन परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगी। थर्टी एफपीएस में यहाँ पे आपको एफपीएस की स्टेबिलिटी काफ़ी तगड़ी देखने को मिल जाएगी। अगर टीडीएम की बात करते हो तो यहाँ पे आपको प्रॉपर ट्वेंटी एट से लेकर थर्टी एफपीएस ही प्रोवाइड करके देता है और कभी भी इसका एफपीएस जो है ट्वेंटी एट के बिलो नहीं जाता है। और बात कर लेते हैं सेनॉक के बूट कैम्प के बारे में, तो सेनॉक का अगर आप बूट कैम्प करते हो और सडनली अगर आप प्लेन से जब जंप करोगे तो उस समय पे आपको 27, 28 एफपीएस तक का ड्रॉप देखने को मिल जाएगा। लेकिन इंटेंस सिचुएशन में भी ये फोन आपको थर्टी एफपीएस प्रोवाइड करके देता है बिल्कुल कॉन्स्टेंटली। हालांकि कुछ कुछ इंटेंस सिचुएशन में इसकी जो एफपीएस है वो 27 से लेकर 30 के बीच में फ्लक्चुएट करते हैं, लेकिन इस फोन में आपको मोस्टली 28, 29 और 30 के बीच में होवर करता हुआ ये फोन दिखाई दे ही देगा। तो नो डाउट अगर आप इस फोन को फोर्टी एफपीएस में भी पुश करोगे यूजिंग जीएफएक्स टूल तो यहाँ पे आपको परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छी देखने को मिल जाएगी। और गाइस मैं बता दूं कि यार स्नैपड्रैगन फोर एटी चिपसेट बहुत ही अच्छी तरीके से ऑप्टिमाइज किया गया है, इसलिए आपको परफॉर्मेंस इतनी अच्छी देखने को मिल जाती है। और यहाँ पे आपको Heating वाला इशू भी देखने को नहीं मिलता क्योंकि Oppo A74 5G में कूलिंग वाला भी सिस्टम दिया गया है, जिसकी मदद से आपका फोन जो है वो ज़्यादा हीट बिल्कुल भी नहीं होगा। अगर आप इस फोन में आधे घंटे की गेमिंग करोगे तो यहाँ पे आपको फोर्टी, फोर्टी टू डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर जाते हुए दिखाई देगा thirty five, thirty six ambient temperature पे। तो आ जाते हैं हमारे कंक्लूजन के ऊपर। तो भाई Oppo A74 5G कैसा है गेमिंग के लिए? तो गाइस मैं बता दूं कि इसका प्राइस थोड़ा ओवर प्राइस हो चुका है, सत्रह से अठारह हज़ार रुपये के प्राइस में मुझे लगता है कि थोड़ा ओवर प्राइस हो चुका है। लेकिन अगर ये फोन पंद्रह हज़ार रुपये के प्राइस में अगर आपको मिलेगा तो मैं आपको डेफिनेटली कंसिडर कर सकता हूँ इस फोन को गेमिंग के लिए। इस फोन में आपको गेमिंग में कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ देखने को नहीं मिलता। अगर स्पेशली आप ओप्पो का ही फोन खरीदना चाहते हैं तो आप डेफिनेटली इस फोन को कंसिडर कर सकते हैं। बाकी इसी के प्राइस में आपको इससे बेहतर गेमिंग फोन देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि आप सभी को तो पता ही है। बाकी के हिसाब से भी अपना ओपिनियन मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको ये फोन कैसा लगा एंड क्या आप इस फोन को बाय करना चाहोगे भी या नहीं। और हाँ, अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया तो भाई लाइक शेयर कर दो, नए हो तो सब्सक्राइब करके ही जाना, क्योंकि ऐसे अमेजिंग वीडियो आपसे बिल्कुल भी मिस नहीं होनी चाहिए। तो चलिए मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a good day.
Super hit है, सुपर हिट। पसंद आया तो लाइक करो, पसंद नहीं आया तो टेस्ट चेंज करो। Love you.